in the name of Allah the most beneficent ever merciful dear students we are going to do unit number seven present perfect tense with just and almost present perfect tense dear students आपको पता ही है इसमें has या have use करते हैं with third form of verb और उसके साथ just और almost just का मतलब है अभी या सिर्फ और almost मतलब तक्रीब बन read and answer the questions dear students जैसा कि आप picture में देख रहे हैं जेब ने अभी street को cross करना पार्क करना शुरू किया है नासर street पार्क कर रहा है और उसमा ने तक्रीबन street पार्क कर ली है लेकिन अभी पूरी नहीं की और जमील street गली पार्क कर चुका है तो हम इन sentences को देखेंगे has Zeb crossed the street क्या जेब ने street क्रॉस कर ली है गली पार्क कर ली है no नहीं she has just begun to cross नहीं उसने अभी start किया है पार्क करना just अभी has Nassir crossed the street क्या नासर ने street पार्क कर ली है no he is crossing no नहीं वो पार्क कर रहा है has Uzma crossed the street क्या जेब ने गली पार्क कर ली है no but she has almost crossed नहीं लेकिन वो तक्रीबन क्रॉस कर चुकी है has Jamil crossed the street क्या जमील ने गली पार्क कर ली है yes he has just crossed हाँ उसने क्रॉस कर ली है अभी अभी उसने cross की है पार की है उसने पार कर ली है okay in pictures को देखे और in sentences को है जेब read her book क्या जेब ने अपनी बुक पड़ ली है यह देखें जेब की बुक अभी उसने start की है no she has just begun to read it नहीं उसने अभी उसको पड़ना start किया है यहां हम read यूज करेंगे क्यूंकि third form यूज हो रही है है इसके साथ और यहां to के साथ first form read की यूज हो रही है इसलिए हम to read इसको पड़ेंगे has Jamil read his book क्या Jamil अपनी बुक पड़ चुका है no he is reading it now नहीं वो अभी पड़ रहा है यह देखें Jamil की बुक अभी वो पड़ रहा है has Nassir read his book क्या Nassir ने अपनी बुक पड़ ली है no but he has almost read it लेकिन नहीं वो तकरीबन उसको पड़ चुका है यह देखें बस the end होने वाल है लेकिन अभी वो पड़ रहा है उसको उसने पूरी finish नहीं की पूरी read नहीं की has Uzma read her book क्या Uzma ने अपनी बुक पड़ ली है yes she has just read it हाँ उसने अभी अभी पड़ ली है यह देखें उसमा की बुक finish हो चुकी है उसने reading कर ली है अब हम इस picture को देखके इन questions के answers देंगे has Jamil climbed the ladder क्या Jamil जो है वो ladder पे चड़ चुका है सेड़ी पे चड़ चुका है no he has just begun to climb नहीं उसने अभी start किया है चर्णा हम इसमें जो climb है इसमें be silent है climbed बोलेंगे और इसमें भी be silent है climb has Nassir climbed the ladder क्या Nassir सीड़ी चड़ चुका है अब ये देखे Nassir अभी चड़ रहा है no he is climbing no नहीं वो चड़ रहा है has उसमें climbed the ladder क्या उसमें ladder पे सीड़ी पे चड़ चुकी है no she has almost climbed नहीं वो तक्रीबन चड़ चुकी है लेकिन अभी नहीं पूरी नहीं चड़ी has zeep climbed the ladder क्या zeep ladder पे चड़ चुकी है yes she has just climbed हाँ वो अभी अभी चड़ी है क्याओ वो अड़ी आफ से स स्च्चच्च्च्च्च्च्च्च्च। कर Não मख़ारा है आप brighter